इसनलाय रुख्मान रहीं, अस्तनामु आलेकुम नाजरीन, वेलकम बैग टू माई चैनल आईशा हेल्टी ब्यूटी तो दोस्तों कैसे हैं आप, कमेंट करके जरूर बताईएगा, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा केले की अफाद्यस से कौन वाकिफ नहीं केला एक ऐसा फल है, जिसे बच्चा हो या बड़ा हर कोई शौक से खाता है केले में विटामिन्स और फाइबर की भरपूर मिगदार शामिल होती है वैसे तो केले के बेशुमार फावाइद हैं लेकिन आज हम बात करेंगे केले के छिलको की ज्यादा तर लोग केले खाकर इसके छिलको को फैंक देते हैं लेकिन ये वीडियो देखने के बाद आप केले के छिलको को फैंकने से पहले सोच में पर जाएंगे तो चलिए स्टार्ट कर देए लेकिन उससे पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अगर आप पहले से ही मेरे सब्सक्राइबर है तो दिल से आपकी शुकर गुजार हो अगर आपके जिसंपर कहीं भी मस्सा हो तो आप वहां कुछ देर केले का चिलका रगणे और फिर चिलके को मस्से के उपर रखकर टेप लगा दे इससे आपका मस्सा ज़र जाएगा इसके इलावा अगर आपको ठकन मैसूस हो रही है तो केले के चिलकों को अपनी आखों पर कुछ देर के लिए रखे आपकी ठकन में कमी होगी और राहत मिलेगी इसके इलावा अगर आपके चेहरे पर कहीं पिंपल निकल आया है तो केले के चिलके से हलके हाँ से चेहरे और पिंपल पर 5 मिन तक मसाच करें पिंपल खतम हो जाएगा और अगर आप चाते हैं कि आपकी दांत मोती की तहां चमके तो केले की चिलके को दांतों पर लगएं दांत मोती की तहां चमकने लगेंगे अगर आपको कहीं भी कोई कीरा काट ले तो केले की चिलकों को पीस कर मतासरा हिस्से पर लगाएं दर्द में अराम मिलेगा इसके इलावा अगर आपका लैदर वैग, बैल्ड या जूता डल हो गया है तो उन पर केले का छिलका लगएने से उन में नहीं जान और चमका जाएगी और अगर आपके जिसम में कहीं भी दर्द है तो वहाँ केले का छिलका लगाकर 30 मिंट के लिए छोड़ दें दर्द में अराम मिलेगा इसके इलावा अगर आपके चांदी के बर्दन या जूली डल पर गई है तो आप केले के छिलकी की मदश से इसे चमका सकते हैं इसके लिए केले की छिलकों को ब्लेंडर में डालकर पानी की मदश से पेस्ट पना ले फिर इस पेस्ट से चांदी के बर्दन को रब करें दो मिंट बाद साधे पानी से दो ले फिर किसी कपड़े की मदश से हुश कर ले बरतन पहले की तरह चमकने लग जाएगा इसके इलावा केले के छिलके मच्छर के काटने के बाद जो सुजन आ जाती है उनमें भी अराम देते हैं जब आपको मच्छर काट ले तो आप वहां केले के छिलके को 5 मिन तक रख ले दर्द और कुजली दोनों में अराम मिलेगा तो दोस्तों ये थे केले के छिलके के कुछ दिल्चपस फवाइद उमीद करती हूँ आपको पसंद आए होंगे अगर अच्छे लगे तो लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले चैनले अब इजादत दें इन्शाला फिर मिलती हूँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत सारा खया रेकिएगा दुआओं में याद रेकिएगा अल्ला हाफिज